मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज दादू साहब का एक पद लेने जा रहे हैं। दादू साहब का जन्म पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में हुआ और सोलह सौ तीन ईस्वी तक राजस्थान और पूरे भारत में दादू साहब अलख जगाते रहे। दादू साहब बड़े प्यारे संत हैं और इनके एक सौ बावन शिष्य परम ज्ञान को उपलब्ध हुए। दादू साहब सम्राट अकबर के बड़े प्रिय संत रहे और इतने प्यारे थे कि लोग इन्हें प्यार से दादू कहते हैं। दादू बड़े भाई को कहते हैं। कहने का अंदाज भी बड़ा मीठा है, बहुत प्यार से समझाते हैं दादू साहब। कहते हैं, जाग रे रैन विहानी, जागो, सुबह होने वाली है, सुबह हो चुकी है और कब जागोगे। जिसके लिए उपनिषद का ऋषि कहता है, उत्तिष्ठत जाग्रत प्राप्य वरानि बोधत, उठो, जागो और श्रेष्ठ ज्ञान को प्राप्त करो। इस धरती पर हम आए हैं, ये धरती हमारे लिए एक पाठशाला है, एक विद्यालय है और जहाँ से हम आए हैं वहाँ हमारा असली घर है। आत्मलोक में, स्पिरिट वर्ल्ड में, जहाँ हमारा असली घर है, हम बार बार वहीं से आते हैं। यहाँ जन्म कभी किसी शहर में होता है, कभी किसी देश में होता है। अलग अलग देश में अलग अलग स्थानों में हमारा जन्म होता है, लेकिन हर बार लौट करके हम उसी स्पिरिट वर्ल्ड में जाते हैं, उसी घर में जाते हैं। और अब तो वैज्ञानिकों ने प्रयोगों द्वारा हिप्नोसिस के करीब करीब सैकड़ों लोगों पर उन्होंने प्रयोग किया है और स्पिरिट वर्ल्ड में क्या है, कैसा कैसी संस्कृति है, इस पर काफ़ी कुछ प्रयोग किया है और उन्होंने सिद्ध कर दिया है कि वास्तव में हमारी आत्मा का एक अंश वहीं हमारे परमानेंट घर में रहता है और उसका चालीस प्रतिशत या पचास प्रतिशत या साठ प्रतिशत या अस्सी प्रतिशत अंश ही लेकर के हम आते हैं और फिर मृत्यु के बाद हमारा अंश जा कर के अपना जो पेरेंट सोल है उससे जुड़ जाता है और बार बार हम वहीं फिर जाते हैं। और इस धरती पर क्यों आते हैं? शिक्षा ग्रहण करने के लिए, पाठ सीखने के लिए। लेकिन वह कौन सा पाठ है जिसे हम सीखने के लिए यहाँ पर आते हैं? वो है परम जीवन का पाठ। कैसे हम गोविंद से जुड़ें, कैसे हम अमरत्व को उपलब्ध हो जाएं, कैसे हम गोविंद की नौकरी प्राप्त कर लें। लेकिन अगर यहाँ आते हो, अगर शिक्षा ग्रहण नहीं करते हो, जैसे कि बहुत सारे लोग हैं स्कूल नहीं जाते, विद्यालय नहीं जाते, या विद्यालय में जाते भी हैं तो ड्रॉप आउट्स हो जाते हैं, तो निश्चित ही उनको फिर सरकारी नौकरी नहीं मिलती है। ठीक ऐसे ही जब हम यहाँ अपनी शिक्षा को ढंग से नहीं संचालित करते हैं, ढंग से शिक्षा ग्रहण नहीं करते हैं, तो फिर गोविंद की नौकरी हमको नहीं मिलती है और फिर फिर हमको स्कूल में आना पड़ता है, विद्यालय में आना पड़ता है पाठ सीखने के लिए। उसी की ओर इशारा करते हुए दादू साहब कहते हैं कि इस धरती पर आए हो और जो करने आए हो, जो तुम्हारा मिशन है, जो तुम्हारा उद्देश्य है, उसके प्रति ज़रा जागो, क्योंकि ये आयु बीत जाएगी। और जैसे मान लो शिक्षा ग्रहण करने का वक्त जो है, स्कूल में पढ़ने का वक्त, कॉलेज में पढ़ने का वक्त, पच्चीस साल की उम्र तक पढ़ोगे और अगर नहीं पढ़ोगे तो बाद में एडल्ट एजुकेशन भी हो सकता है, लेकिन एडल्ट एजुकेशन के बाद तुम चाहो कि आई ए एस में कम्पीट करें, कि सरकारी नौकरी प्राप्त कर लें, वो तो मिलने वाले नहीं है। इसलिए समय रहते, जब तक इस धरती पर तुम हो तब तक समय रहते उस शिक्षा का आरंभ करो, किसी सदगुरु से, कामिल मुर्शिद से जुड़ो और गोविंद के भेद को जानो ताकि गोविंद से जुड़ पाओ। उसी की ओर इशारा करते हुए कहते हैं कि जाग रे रैन विहाणी, अब रात बीती चली जा रही है, अब जागो, जो पाठ सीखना था उसको पढ़ो। कहते हैं दादू साहब, जाई जन्म अंजुली को पानी, जिंदगी कैसे बीती चली जा रही है। जैसे अंजुली में जल है और जल कितना भी संभाल के रखो अपनी अंजुली में, लेकिन वो जल धीरे धीरे छलकता है, धीरे धीरे रिसता है, धीरे धीरे घटता है। ऐसे ही कितना भी शरीर को संभालो, याद रखना ये शरीर धीरे धीरे जर्जर होता चला जाएगा, आयु कम होती चली जाएगी, छींचती चली जाएगी। जिसके लिए कहती है सहजो जगत तरैया भोर की सहजो ठहरत नाही। जैसे भोर का तारा है, कितनी देर आकाश में चमकता हुआ दिखाई देगा, तुरंत सूरज उगेगा और तारा लुप्त हो जाएगा। जगत तरैया, ऐसा ही ये जगत है, ऐसा ही हमारा संसार है, ऐसे ही हमारी दुनिया है, ऐसी ही हमारी ज़िंदगी है। सहजो ठहरत नाही, ये ठहरती नहीं है, परिवर्तित होती चली जाती है। और जैसे मोती ओस की और पानी अंजुली माही, जैसे सुबह ओस की बूंदें पड़ती हैं पत्तों पर और फिर जैसे ही दिन उगता है ओस विदा हो जाता है, या कि अंजुली में पानी भरो तो पानी ठहरता नहीं बहुत देर तक, ऐसे ही ज़िंदगी फिसलती चली जाती है, रिश्ती चली जाती है और एक दिन विदा हो जाती है। कहते हैं दादू साहब, घड़ी घड़ी घड़ियाल बजावे, जैसे घंटा बज रहा है, हर घड़ी पर एक घंटा बजता चला जा रहा है, ऐसा ही समझो दस्तक दे रहा है घड़ियाल और समय बीतता चला जा रहा है और हमें बोध कराता चला जा रहा है कि उम्र बीतती चली जा रही है। जिसके लिए वाजिद साहब कहते हैं, जो दादू साहब के ही शिष्य हैं, घड़ी घड़ी घड़ियाल पुकारिया कहत है, आव गई सब बीत अल्प सी रहत है। हर घड़ी घंटा बज रहा है और हमें बोध कराता है कि घंटा बीत गया, ऐसे ही समय बीतता चला जा रहा है और ऐसे ही हमारी आयु अब थोड़ी होती चली जा रही है। सोवे कहाँ अचेत जाग जप पीवरे, अब क्या सो रहे हो बेहोशी में, मूर्छा में, निद्रा में, जागो और अपने प्रियतम का भजन करो, अपने प्रियतम की याद करो, अपने प्रियतम से जुड़ने का प्रयास करो। हरि हाँ वाजिद, चलना आज की काल बटाऊ जीव रे। वाजिद साहब कहते हैं कि बस रोज़ ही कोई ना कोई विदा हो रहा है, तुम यात्री हो, बस आज चलना है कि कल चलना है, बस ज़्यादा वक्त नहीं है। समझो कि विदा की बेला आ ही गई और इसके पहले कि विदाई हो जाए, जिस मिशन पर तुम आए हो, जिस उद्देश्य को लेकर के आए हो, उस मिशन को पूरा करने में लग जाओ। कहते हैं दादू साहब, जे दिन जाई सो बहुरी न आवे। याद रखना, जो दिन बीत गया लौट करके आता नहीं। अगर उस दिन को तुमने कुछ पूंजी अर्जित नहीं की, उस दिन को कोई शिक्षा ग्रहण नहीं की, उस दिन कोई पाठ नहीं ग्रहण किया, तो वह दिन तो ऐसे ही व्यर्थ चला गया। चौबीस घंटे जो परमात्मा देता है, तुम जरा सोते समय पूछो अपने आप से कि हमने इन चौबीस घंटों में क्या सीखा, और अगर कुछ भी नहीं सीखा तो परमात्मा की दी हुई इस एक अद्भुत बेला को तुमने व्यर्थ गंवा दिया। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, आछे दिन पाछे गए और गुरु से किया न हेत। अच्छे दिन थे, जो जवानी के दिन थे, जब शक्ति थी, जब ऊर्जा थी, वो बीत गया और तुमने उस बीच अपने सदगुरु नहीं खोजा, सदगुरु से नाता नहीं जोड़ा। आछे दिन पाछे गए, गुरु से किया न हेत, अब पछतावा क्या करे, चिड़िया चुग गई खेत। अब खेत की साज संभाल, खेत की रखवाली क्या तब करोगे जब चिड़िया खेत चुग जाएगी? इसके पहले कि चिड़िया खेत चुग जाए, काल आ जाए और तुम्हें यहाँ से प्रस्थान करना पड़े, उसके पहले ही ज़रा साज संभाल कर लो, उसके पहले ही ज़रा जागरण की तैयारी कर लो। कहते हैं दादू साहब, सूरज चंद कहे समझाई। संबत बीता चला जा रहा है, सौर संबत हो कि चंद्र संबत हो, सौर मास हो कि चंद्र मास हो, दोनों ही हमें याद दिलाते हैं। शुक्ल पक्ष आता है, कृष्ण पक्ष आता है, प्रतिपदा आती है, और ऐसे ही कभी दूज आता है, तीज आता है, चौथ आता है, और ऐसे एकादशी आती है, पूर्णिमा आती है, फिर अमावस्या आती है। चांद भी तो हमें याद दिला रहा है कि समय बीता चला जा रहा। ऐसे ही अगर सौर मास को देखो तो ऐसे ही तारीख पर तारीख आती जाती है, कैलेंडर के पन्ने बदलते चले जाते हैं। और ये सब हमें याद दिलाने चाहिए कि ज़िंदगी अशेष नहीं है, ज़िंदगी बीतती चली जा रही है। जिसके लिए दूल्हन साहब कहते हैं, दूल्हन यही जग आई के काको रहा दिमाग, और चंद रोज का जीवना आखिर होना खाक। किसका अहंकार रहा है बताओ इस ज़िंदगी में? थोड़े दिन की ज़िंदगी है, अंत में तो खाक में मिल जाना है। इसलिए इसके पहले कि शरीर खाक में मिल जाए, हमें जाग जाना है। कहते हैं दादू साहब, दिन दिन आयु घटती जाए। इस बात का बोध उतर जाए कि आयु बीती चली जा रही है और इसके पहले कि आयु बीत जाए हम अपने मिशन को पूरा करने में लग जाएं। ये बोध अगर नहीं उतरता, और ये बोध केवल मनुष्य योनि में उतरती है, केवल मनुष्य ही इस बोध से भर सकता है कि आयु बीती चली जा रही है।
इसको एक नए अंदाज में सुनो। चुकता जाता है तेल और जलती जाती तन की बाती, रह जाती तब भी रात बहुत, जिंदगी न खुद को पढ़ पाती। इसके पहले कि तेल जले खुद की किताब पढ़ ले पगले, स्वाध्यायम शरणम गच्छामि भज ओशो शरणम गच्छामि। कहते हैं दादू साहब, सरवर पानी तरवर छाया, निस्दिन आयु घटती जाए। जैसे तालाब में जल भर जाता है बरसात में और फिर धीरे धीरे छींचता चला जाता है, घटता चला जाता है। या कि सुबह की धूप और वृक्ष की छांव बड़ी लंबी होती है, लेकिन जैसे जैसे दिन ढलता चला जाता है वैसे वैसे छाया घटती चली जाती है। ऐसे ही हमारी आयु है जो घटती चली जाती है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, कबीर सोता क्या करे, उठ के जपो दयार, एक दिना है सोवना लंबे पाँव पसार। कहते हैं कबीर क्या सो रहे हो, और एक दिन तो लंबे पाँव पसार करके तुम्हारा शरीर ऐसे ही सो जाएगा। इसके पहले कि शरीर सदा के लिए सो जाए, तुम जाग जाओ। कहते हैं दादू साहब, हंस बटाऊं प्राण पयाना। ये जो हमारी जीवात्मा है ये एक यात्री है, एक राही है, और एक दिन यह हंस विदा हो जाने वाला है, सदा इस निवास में रहने वाला नहीं है, क्योंकि हम विजिटर की तरह यहाँ पर आए हैं। याद रखना, ओशो कहते हैं ना कि कभी जन्म नहीं हुआ, कभी मृत्यु ही नहीं हुई, बस एक विजिटर की तरह इस धरती पर आए हैं। तो केवल ओशो ही नहीं, हम सब इस एक विजिटर की तरह यहाँ पर आए हैं और एक दिन हमें चल देना है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, काल हमारे संग रहे कस जीवन की आस, और दिन दस नाम संभाल ले जब लग पिंजर सांस। जब तक सांस है जरा संभाल लो अपने आप को, अपने आप को जो पाठ पढ़ना है गोविंद का, सुमिरन का, समाधि का, वो पढ़ लो, क्योंकि एक दिन ये सांस निकल जाएगी और पिंजरा खाली रह जाएगा। कहते हैं दादू साहब कि हंस बटाऊ प्राण पयाना, दादू आत्म राम न जाना। लेकिन अब विदा की वेला आ चुकी, विदा की वेला आ ही रही है, लेकिन हमने अपने आत्म राम को, भीतर आत्मदेवता को, भीतर गोविंद को हमने नहीं जाना। और अगर नहीं जाना, जाने बिना ऐसे ही प्रस्थान कर लेते हैं तो हम अपने जीवन के उद्देश्य को पूरा नहीं कर पाते हैं। इसको एक नए अंदाज में सुनो। क्या पता कि कब हो खेल ख़त्म, क्या पता कि सांस उखड़ जाए, क्या पता कि कब प्याली फूटे और सारा जाम बिखर जाए। इसलिए राम रस पीता जा, अपनी मस्ती में जीता जा, अथ मस्ती शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। समय रहते किसी पूरा गुरु को खोज लो और उससे गोविंद का पाठ पढ़ो, सुमिरन का, समाधि का पाठ पढ़ो। यही सहज योग है। हरि ओम तत्सत।
Knowledge.